Hello friends, Drishti PCS YouTube channel में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। आज हम पिछले एक हफ्ते की उन खास खबरों और घटनाक्रम पर चर्चा करेंगे जिनसे बिहार लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में सवाल पूछे जाने या बनाए जाने की संभावना होगी। तो आइए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और देखते हैं हमारे सवालों को। आज का हमारा एपिसोड है बीपीएससी करंट अपडेट्स। तो देखते हैं आज के एपिसोड के पहले सवाल को। सवाल है, राज्य में कहां पर फूड प्रोसेसिंग कॉन्क्लेव का आयोजन किया जाएगा? ऑप्शंस है पटना, समस्तीपुर, मुंगेर, भोजपुर या ऑप्शन ई उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए पटना। यानी बिहार राज्य में पटना में फूड प्रोसेसिंग कॉन्क्लेव का आयोजन किया जाएगा। इसके अलावा पटना में ही एक फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को के विकास को बढ़ावा देने की बात कर, की जा रही है ताकि वहां पर फूड प्रोसेसिंग या खाद्य प्रसंस्करण से संबंधित जो भी उद्योग हैं वहां पर स्थापित किए जा सके। फूड प्रोसेसिंग क्या है? तो यह एक प्रक्रिया है जिससे कच्चे माल यानी खाद्य पदार्थ होता है जो उसके कच्चे माल को इस तरीके से विकसित करना होता है जिन्हें पैकेट बंद भोजन आदि के रूप में बनाया जा सके और उन्हें लंबे समय तक स्टोर किया जा सके या उनके उनके खराब होने की जो अवधि है उसे कम किया जा सके। तो फूड प्रोसेसिंग से क्या लाभ हो सकते हैं? क्योंकि भारत बहुत अधिक मात्रा में फूड प्रोसेसिंग को आयात करता है, उस प्रोसेस को या उस फूड को आयात आयात करता है, इससे उस आयात में कमी हो जाएगी। और जो विभिन्न राज्य हैं जहां पर ये उद्योग स्थापित करने की क्षमता है, जहां पर कच्चे माल उपलब्ध हो सकते हैं, तो वहां पर ऐसे इंडस्ट्री को लगाकर वहां पर रोजगार का सृजन किया जा सकता है। एवं भोजन में यदि हम किसी प्रकार के खाद्य पदार्थ या उससे विटामिन आदि को ऐड कर देते हैं तो हमारे पोषण सुरक्षा को भी वह बनाए रख सक, रख सकता है। तो यदि बिहार के संदर्भ में बात करें तो कहां पर इस कॉन्क्लेव का आयोजन किया जाएगा, तो ऑप्शन ए पटना इसका सही जवाब होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। हमारी अगली खबर है, राज्य में कहां पर पहले चरण में mega skill center की स्थापना की जाएगी? ऑप्शन है पटना, नालंदा, दरभंगा, बक्सर। उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक। इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ई यानी उपयुक्त में से एक से अधिक, क्योंकि राज्य में यानी बिहार राज्य में ऐसा पहली बार हो रहा है जिसमें पहले चरण के अंतर्गत तीन जगहों पर पटना, नालंदा और दरभंगा, इन तीनों ही जगहों पर mega skill center की स्थापना की जा रही है। यहाँ पर ये स्किल सेंटर या mega skill center क्या है? तो यहाँ पर लोगों को या बच्चों को, युवा वर्ग को प्रशिक्षित किया जाएगा कि कैसे वे उद्यम कर सकते हैं, किस तरह किस तरीके के उद्यम को किया जा सकता है, स्टार्टअप की शुरुआत कैसे कर सकते हैं। और जैसे ही उन्हें स्किल किया जाएगा या कौशल प्रदान किया जाएगा, उसके बाद वो विभिन्न प्रकार के उद्योगों को करने में सक्षम हो जाएंगे। वहां पर जो बेरोजगारी है उसे कम किया जा सकता है। इस तरह इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ई उपयुक्त में से एक से अधिक, क्योंकि पहले चरण के अंतर्गत पटना, नालंदा और दरभंगा में इन स्किल सेंटर की शुरुआत की जा रही है, जिसे हम mega skill center कहेंगे।
और इसके बाद लगभग बिहार के सभी जिलों में इनकी शुरुआत करने की बात कही जा रही है। लेकिन हमने सवाल फ्रेम किया है पहले चरण के संदर्भ में, तो ये तीनों ही जिले इसमें शामिल हैं। तो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। हमारा अगला सवाल है, बिहार के विकास के लिए केंद्र सरकार ने कितने करोड़ रुपए का फंड जारी किया है? ऑप्शंस है 1100 करोड़, ग्यारह सौ बावन करोड़, 1250 करोड़ या 1275 करोड़ और ऑप्शन ई उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी ग्यारह सौ बावन करोड़ रुपए, यानी लगभग ग्यारह सौ बावन करोड़ रुपए केंद्र सरकार बिहार को देने वाली है। किसके लिए? विभिन्न क्षेत्रों के विकास के लिए या बिहार राज्य के विकास के लिए यह फंड जारी करेगी केंद्र सरकार। इस फंड के जरिए बिहार के विभिन्न ग्रामीण उद्योगों को भी बढ़ावा दिया, दिया जा सकता है और बिहार में विभिन्न प्रकार के ऐसे उद्योगों को का निर्माण किया जा सकता है जहां पर रोजगार सृजन आदि किया जा सकता है। यदि बात करें कि इसका नेट अमाउंट क्या है तो ग्यारह सौ बावन दशमलव छह जीरो करोड़। इस तरह इस सवाल के सही जवाब की बात करें तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है, बिहार के किस जिले की 16 बच्चियों ने मिलकर brilliant band तैयार किया है? ऑप्शंस हैं सहरसा, पूर्णिया, सारण, कटिहार, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी सारण। सारण की कस्तूरबा विद्यालय की 16 बच्चियों ने, जिसमें कक्षा 6 से 12 तक की बच्चियां शामिल हैं, इन्होंने मिलकर एक बैंड के निर्माण की बात कही है और इन्होंने मिलकर एक बैंड के निर्माण भी, भी किया है, यानी एक बैंड बनकर उनका तैयार हो गया जिसका नाम रखा है brilliant band. इन्हीं की तर्ज पर राज्य में और भी विभिन्न क्षेत्रों में अब लड़कियों द्वारा बैंड बनाए जाने की चर्चा चल रही है ताकि और भी क्षेत्रों में लड़कियों को इस क्षेत्र में प्रोत्साहन मिल सके और ऐसे कार्य करने में उन्हें किसी भी प्रकार की झिझक ना हो। यदि brilliant band की बात करें तो यह कहाँ पर बनाया जा रहा है? ऑप्शन सी सारण में, जिसमें छठवीं से बारहवीं तक की 16 बच्चियां शामिल हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, पीएम मोदी बिहार विधानसभा परिसर में पहुंचने वाले कौन से प्रधानमंत्री हैं? ऑप्शंस हैं पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिहार विधानसभा परिसर में पहुंचने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री हैं या पहले प्रधानमंत्री हैं जो बिहार विधानसभा पहुंचेंगे। तो यहाँ पर क्यों, क्या कारण है? तो विधानसभा के सौ जो सौ वर्ष पूरे हो गए हैं इनके, इसके बने, इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को वहां पर इनवाइट किया गया है। तो वो झारखंड और बिहार दोनों ही राज्यों में जाएंगे, जिसमें से कहाँ पर जाएंगे? बिहार विधानसभा। तो यहाँ पर पहुंचने वाले वे पहले प्रधानमंत्री होंगे, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब होगा। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि बिहार विधानसभा का गठन किस वर्ष किया गया है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। हमारी अगली खबर है, किस जिले का इंजीनियरिंग कॉलेज बिहार का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज बना है जहां एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में M Tech की पढ़ाई शुरू होगी? ऑप्शंस है नालंदा, गया, रोहतास, जमुई, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक।
तो बिहार में नालंदा इंजीनियरिंग कॉलेज यानी नालंदा में बने एक इंजीनियरिंग कॉलेज, वह ऐसा पहला इंजीनियरिंग कॉलेज बनने वाला है जो वहां पर एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग से संबंधित एमटेक की पढ़ाई करवाने वाला है। इस वर्ष से ही उसने इसके लिए साठ सीटें आवंटित की हैं और इन साठ सीट, सीटों पर ही एडमिशन लिया जाएगा और इसी वर्ष से यहाँ पर एमटेक की पढ़ाई शुरू होगी। किस पर? एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग से। अब बिहार के लोगों को अन्य राज्यों में एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग के लिए जाना या जाने की जरूरत नहीं होगी। यदि बात करें कि वह नालंदा का कौन सा इंजीनियरिंग कॉलेज है तो इसका सही जवाब हो जाएगा कहाँ पर? चंडी इंजीनियरिंग कॉलेज, जो कि कहाँ पर है? नालंदा में, जो इसी वर्ष से एमटेक की पढ़ाई शुरू करवाएगा एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग से। हालांकि पिछले वर्ष से ही इसने विभिन्न और अन्य क्षेत्रों में भी एमटेक की पढ़ाई इसने शुरू कर दी थी। तो बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। हमारी अगली खबर है, हाल ही में किस राज्य में आयोजित junior national target ball championship में बिहार पुरुष टीम विजेता बनी है? यहाँ सवाल क्या पूछा गया है कि junior national target ball championship किस राज्य में आयोजित किया गया था जहां पर बिहार ने अच्छा प्रदर्शन किया है, जहां पर बिहार के पुरुष वर्ग ने जीत हासिल की है। ऑप्शन है सिक्किम, झारखंड, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश। यानी अभी हाल ही में कौन सा चैंपियनशिप था? Junior national target ball championship, इसका आयोजन हिमाचल प्रदेश में किया गया था, जहां पर बिहार राज्य ने यहां पर जीत हासिल की है या वे बिहार उसमें विजेता बना है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है, राज्य के किस जिले की आर्या की पुस्तक field facilitator guide for SVEP के अनुसार ग्रामीण विकास मंत्रालय अब काम करेगा। यानी इस राज्य पूछा गया है कि आर्या है, उनकी एक पुस्तक है, उसका नाम है field facilitator guide for S V E P. इसके अनुसार अब भारत का जो ग्रामीण मंत्रालय है वह काम करने वाला है। पूछा गया है कि वे किस जिले से संबंधित है। ऑप्शन है मुजफ्फरपुर, किशनगंज, कटिहार, मुंगेर, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए मुजफ्फरपुर। यानी आर्या किस जिले से संबंधित है? मुजफ्फरपुर से संबंधित है और इन्हीं की पुस्तक है field facilitator guide for SVEP. यदि बात करें कि इस पुस्तक में किस चीज का जिक्र है तो उन्होंने इस पुस्तक में ग्रामीण उद्यमिता के बारे में बताया है कि दरअसल ग्रामीण क्षेत्रों में कैसे उद्यम को बढ़ावा दिया जाता है, कैसे वहां के लोग उसमें आते हैं, खासकर महिलाओं के बारे में उन्होंने चर्चा की है। और यह उन्होंने लगभग सोलह राज्यों में जब पूरी तरीके से देखा है, इसका अवलोकन किया है, इसके बाद उन्होंने इस पुस्तक में इन तथ्यों को शामिल किया है कि जो ग्रामीण उद्यमिता है उसमें महिलाएं किस तरह शामिल होती हैं और जब वो उसमें शामिल होती हैं तो उन्हें कौन कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। इस पुस्तक में उन्होंने इस इन चुनौतियों के साथ साथ उनके उनके कैसे समाधान किया जा सकता है या उन चुनौतियों से कैसे निपटा जा सकता है, इसके बारे में भी चर्चा की है। इसलिए जो भारत सरकार है, भारत सरकार का ग्रामीण विकास मंत्रालय है, वह अब इन चुनौतियों से कैसे निपटा जाए इसके लिए इस पुस्तक का सहारा लेने वाला है। यदि बात करें कि आर्या किस जिले से संबंधित थी तो ऑप्शन ए मुजफ्फरपुर, यानी आर्या मुजफ्फरपुर से संबंधित है।
तो इस सवाल के साथ ही हमारे आज के सेशन को विराम दीजिए। मिलते हैं कुछ नए सवालों के साथ, तब तक पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।
आरएएस की संपूर्ण तैयारी के लिए टीम दृष्टि शुरू कर रही है दो नए ऑफलाइन कोर्सेज। 21 जुलाई सुबह आठ बजे से प्रारंभ हो रहा है आरएएस प्रीलिम्स कोर्स और आरएएस मेंस कोर्स शुरू हो रहा है 26 जुलाई दोपहर तीन बजे से। इन कोर्सेज के बारे में संपूर्ण जानकारी और एडमिशन के लिए आप हमारे जयपुर केंद्र पर आइए। हमारा पता है Drishti I S forty five forty five A Tonk road, Jaipur. इसके अलावा आप हमें eight nine two nine seven three eight seven seven two number पर भी कॉल कर सकते हैं।